हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट्स, आज हम ये क्वेश्चन लेकर के आए हैं। ये क्वेश्चन class 8 की मैथ की बुक से लिया गया है, क्वेश्चन नंबर 3 है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है और इसका सोल्यूशन क्या होगा। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन हमको बोला गया है, क्वेश्चन नंबर 3 है, find the square root of 100 and 169 by the method of repeated subtraction. तो यहाँ पर एक तरीका होता है स्क्वायर रूट को फाइंड करने का, वो होता है रिपीटेड सब्ट्रैक्शन। अब मैं आपको थोड़ा सा पहले बता देता हूँ रिपीटेड सब्ट्रैक्शन के बारे में, है ना, थोड़ा सा पहले इसके बारे में बता देता हूँ, फिर सॉल्यूशन शुरू करता हूँ। देखिए, रिपीटेड सब्ट्रैक्शन मेथड में क्या होता है कि जो ऑड नंबर्स होते हैं हमारे, ठीक है, जो ऑड नंबर्स होते हैं जैसे कि 1, 3, 5, डैश डैश इनफाइनाइट तक, तो ये हमारे ऑड नंबर होते हैं। इनको क्या करते हैं हम, बारी बारी जो है दिए गए नंबर से माइनस करते हैं। तो जिस स्टेप में हमारा जो सब्ट्रैक्शन है वो जीरो हो जाता है, वो जो स्टेप का नंबर होगा वही हमारा उसका स्क्वायर रूट होगा। इसको कहते हैं रिपीटेड सब्ट्रैक्शन मेथड। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसको जनरली हम 3 डिजिट तक अप्लाई कर सकते हैं। जो रिपीटेड सब्ट्रैक्शन मेथड होता है वो 3 डिजिट तक एक्यूरेट होता है, मतलब कि, अ, 100 तक के जो डिजिट होते हैं वहां तक ये एक्यूरेट होता है, उसके आगे ये एक्यूरेट नहीं हो पाता है। तो चलिए फिर सॉल्व करते हैं, इसको हटा देते हैं। तो हम यहाँ पर जो सॉल्यूशन स्टार्ट करेंगे वो 100 से करेंगे, है ना। So let us find the square root of 100 by repeated subtraction method. Repeated subtraction method. अब देखो यहाँ पर हमने आपको बताया कि स्टेप, तो हम हमेशा स्टेप को रोमन काउंटिंग में ऐसे राइट करेंगे, स्टेप 1, स्टेप 2 ऐसे करके, ठीक है। तो सबसे पहला जो स्टेप होगा ये होगा हमारा फर्स्ट स्टेप, और यहाँ पर नंबर हम लेंगे सबसे पहले 100, तो 100 यहाँ पे राइट कर लेते हैं। अब सबसे पहला ऑड नंबर कितना होता है, फर्स्ट ऑड नंबर कौन सा होता है, तो फर्स्ट ऑड नंबर होता है 1। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर 1 से माइनस कर देना है। तो जब आप 1 से माइनस करोगे तो आंसर में कितना आएगा बताओ, तो 99 आंसर में आएगा, ठीक है। कितना आएगा आंसर, 99 आएगा। अब हम यहाँ पर दूसरा लिखेंगे, इसको लिखेंगे स्टेप सेकंड। कितना लिखेंगे, स्टेप सेकंड। और हम अब यहाँ पर ये वाला नंबर लेंगे, ये वाला यहाँ पे रेट करेंगे 99, ठीक है। मैं पहले ऑड नंबर राइट कर देता हूँ। ऑड नंबर 1 होता है, 3 होता है, 5 होता है, 7 होता है, डैश डैश। तो अब देखो 1 तो हमने यहाँ पर यूज कर लिया, अब हमारा कौन सा आएगा, अब हमारा आएगा 3, ठीक है। तो हम यहाँ पर 3 को माइनस कर देंगे। तो जब हम 3 को माइनस करेंगे तो 9 माइनस 3 बिकम 6, 96। अब हमारा आ जाएगा थर्ड स्टेप। कौन सा स्टेप आ जाएगा, थर्ड स्टेप। अब ये 96 हम यहाँ पे राइट करेंगे और अगला जो नंबर लेंगे वो ये वाला लेंगे फाइव, यहाँ पे माइनस कर देंगे। तो अब फाइव माइनस करोगे 96 में तो बचेगा 91। अब फोर्थ स्टेप लेंगे तो ये जो 91 है इसको हम यहाँ पे राइट कर लेंगे। अब फाइव के बाद क्या आता है ऑड नंबर में, सेवन आता है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस सेवन। अब आप जब सेवन करोगे तो कितना बचेगा, 84 बचेगा, है ना। 11 माइनस सेवन करेंगे तो फोर आ जाएगा, 84 हो जाएगा। अब हम अगला स्टेप लेंगे, वो हमारा फिफ्थ। अब ये हमारा आ गया इधर 84। अब 84 में हम अगला जो ऑड नंबर होता है वो होता है 11, ये आपको नाइन होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर माइनस करेंगे नाइन से, तो जब हम नाइन से माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा 14, 14 माइनस नाइन फाइव और seven minus zero become seven. अगला जो स्टेप करेंगे वो होगा हमारा सिक्स और यहाँ पर हो जाएगा 75 और 75 में नाइन के बाद क्या आता है ऑड नंबर में 11, तो 11 जब माइनस करेंगे तो 5 minus one become four and seven minus one become six. Next जो सब्ट्रैक्शन करेंगे वो हमारा आ जाएगा सेवन्थ स्टेप और सेवन्थ स्टेप में हम सब्ट्रैक्शन करेंगे 64 में 11 के बाद ऑड नंबर कौन सा आता है 13, तो 4 माइनस थ्री करेंगे 1 आ जाएगा और 6 माइनस वन करेंगे तो 5 आ जाएगा, ठीक है। इतना हो गया, आप थोड़ा इधर राइट कर लेते हैं। सो, अब हमारे पास जो नंबर आया वो आया 51 और जो हमारा स्टेप आएगा वो आएगा एट्थ स्टेप। तो एट्थ स्टेप में हमारा 51 माइनस 13 के बाद जो ऑड नंबर आता है वो कितना आता है, 15 आता है, ठीक है। 13 के बाद ऑड नंबर आता है 15। तो अगर आप 51 में से 15 को माइनस करोगे तो 11 माइनस फाइव सिक्स बचेगा और 4 माइनस वन थ्री बचेगा, 36। तो यहाँ पर अब हम अगला स्टेप होगा हमारा 8, 8 के बाद हो जाएगा 9, कौन सा हो जाएगा 9, और ये नंबर लिखेंगे 36। अब अगला जो ऑड नंबर होगा वो कितना होगा 17। अब आप 16 में से अगर 7 को माइनस कर दें तो 9 हो जाएगा और 2 में से 1 को माइनस कर देंगे तो 1 हो जाएगा। अब अगला स्टेप हो जाएगा हमारा 10, कौन सा हो जाएगा 10, और ये कितना है 19, और ऑड नंबर में कितना आएगा 19 आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा 0। तो आपको कुछ इस प्रकार से सब्ट्रैक्शन करना है कि आपका सब्ट्रैक्शन कहाँ पे पहुंच जाए, जीरो पे पहुंच जाए। तो जब जीरो पे पहुंच जाएगा तब ये आंसर नहीं होगा, आंसर होगा ये वाला स्टेप, कौन सा नंबर है। तो अगर आप देखो ये रोमन में जो है ये नंबर है 10, रोमन में कौन सा नंबर है 10, तो ये वाला जो नंबर है ना यही हमारा आंसर होगा इसका। यहाँ पे लिखेंगे since the subtraction of 100 become zero at tenth step So the square root of 100 is equal to 10. This is our answer, what we need. Okay, अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये होती है कि अभी आपने देखा हमने पहले ऑड नंबर लिखा और फिर उसके बाद यहाँ पर सब्ट्रैक्ट किया, लेकिन आपको ये नहीं करना है। एक बार अगर आपने यहाँ पर वन लिख लिया तो आप इसमें दो ऐड करते जाइए, जैसे टू यहाँ पर ऐड कर लिया, टू यहाँ पर ऐड कर लिया, टू यहाँ पर, one plus two three, three plus two five, five plus two seven, seven plus two nine, तो इस प्रकार से आप ऐड करते जाएँगे, आपका बनता जाएगा, आपको कुछ भी लर्न करने जैसा कुछ जरूरत नहीं है। तो एक बार आप इसको राइट डाउन कर लीजिए, फिर हम दूसरे पे बढ़ते हैं। ठीक है, तो फिर से कैसे करेंगे, let us find the square root of 169 by repeating subtraction method. मतलब हम यहाँ पर एक सौ उनहत्तर का 169 का स्क्वायर रूट फाइंड करेंगे किसे, रिपीटिंग सब्ट्रैक्शन मेथड से। तो रिपीटिंग सब्ट्रैक्शन मेथड में हमको आपको फिर से बता दें कि जो ऑड नंबर होते हैं उन्हीं को हम बार बार माइनस करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आप ऐसे फटाफट राइट कर लीजिए, first step, second step, third step, fourth step, fifth step, sixth step, seventh step, eighth step. तो यहाँ पर सबसे पहले हमारा आ जाएगा 169 और आपको पहला ऑड नंबर माइनस करना है विच इज 1, इट्स बिकम 168। फिर यहाँ पे राइट करना है 168 और यहाँ पर आपको दूसरा ऑड नंबर माइनस करना है विच इज 3। आप 1 में 2 प्लस कर दीजिए, यहाँ पे कितना आ जाएगा, 3 आ जाएगा। तो अगर आप 3 माइनस करेंगे तो ये बन जाएगा 165। अगेन आप यहाँ पे राइट कीजिए 165 और यहाँ पे माइनस कीजिए 5, तो ये बन जाएगा 160। अगेन आप माइनस कीजिए 160 में 7 से, तो ये बन जाएगा 153। अगेन आप यहाँ पे राइट कीजिए 153 और माइनस कीजिए 9, तो देखो 13 में से 9 माइनस होगा तो 4 आ जाएगा और 4 में से 0 आ जाएगा तो 144 आ जाएगा। अब 144 में से आप माइनस कीजिए 11 को, 1 3 5 7 11 9 11, ठीक है। अब यहाँ से आप 4 में से 1 को माइनस करेंगे 3 हो जाएगा, 4 में से 1 को माइनस करेंगे 3 हो जाएगा और यहाँ पर 1 हो जाएगा। अब फिर आप यहाँ पर 1 3 3 राइट कर दीजिए और यहाँ पर देखो 11 के बाद कौन सा ऑड नंबर आता है, तो जब आप 2 ऐड करोगे तो आपको मिलेगा 13, ठीक है। 3 माइनस थ्री जीरो, थ्री माइनस वन टू और ये 1। फिर आप यहाँ पर लिखिए 1 2 0, दिखाई दे रहा है, हाँ ठीक है, 1 2 0। अब 13 के बाद आता है 15, अब 15 को आप माइनस करोगे तो देखो 105 हो जाएगा, 105 हो जाएगा, ठीक है। अब इधर थोड़ा सा स्टेप बढ़ा लेते हैं, देखते हैं कहाँ तक जाएगा। 8 के बाद आता है 9, फिर आता है 10 और फिर आता है 11। तो पहले इतना करते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर 105 लिखा हुआ है तो यहाँ पे 105 लिख लेते हैं और यहाँ पर 15 लिया है तो 15 में 2 ऐड करेंगे 17 हो जाएगा, यानी कि अगला ऑड नंबर कौन सा आएगा, 17। अब देखो 15 में से 17 को, अ, 105 में से 17 को माइनस करना है तो ये इससे जाके कैरी लेगा 15, 15 माइनस 7 करेंगे तो आ जाएगा 8।
है ना? और ये इसके पास नाइन है, क्योंकि एक उसने कैरी दे दिया। अब देखो यहाँ पर आ जाएगा 98 और 98 में से आपको माइनस करना है, यहाँ पे दो ऐड कर दीजिए 19 तो 18 हो जाएगा 18 माइनस नाइन करेंगे तो कितना आ जाएगा 9 और 7 माइनस वन करेंगे तो आ जाएगा 6 ठीक है? इलेवेंथ स्टेप में क्या होगा आपका? 69 माइनस और 19 के बाद आता है 21 तो 8 आ जाएगा यहाँ पर और यहाँ पर 2 माइनस सिक्स माइनस टू करेंगे तो 4 आ जाएगा। अब हमारा आता है स्टेप नंबर 12 तो 12 में क्या होगा कि 48 माइनस ट्वेंटी थ्री करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 8 माइनस थ्री फाइव और 4 माइनस टू टू। फाइनली जो है थर्टींथ स्टेप में क्या होगा, ये 25 इधर आ जाएगा और माइनस करने वाला भी 25 हो जाएगा। तो इस केस में हो जाएगा ज़ीरो और ज़ीरो किस स्टेप में हुआ? तो ज़ीरो इस स्टेप में हुआ। ये कौन सा नंबर है? ये थर्टींथ स्टेप है। ठीक है? ये कौन सा स्टेप है? थर्टींथ स्टेप है। तो लिखेंगे since 169 became zero at thirteenth step so the square root of 169 is equal to 13 ये हमारा आंसर हो गया। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट कि इस वीडियो में आप लोगों को समझा पाया होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। इसी प्रकार के वीडियो लेके मिलते रहेंगे। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।